हेलो बच्चों, वेलकम बैक। बच्चों, हमने चैप्टर, हमारा चैप्टर चल रहा था रूम टेन इंटू एट, ठीक है, और इसमें हमने पढ़ लिया थे इसके, देखिए यहाँ तक पढ़े थे, डेढ़ पेज के समथिंग जो हमने पढ़ा था। उसके आगे हम देखते हैं बच्चों चैप्टर को। आपने ओबीटी क्लियर कर ली होगी जो मैंने क्वेश्चंस वन टू सेवन बताए थे। तो देखिए बच्चों, अब आगे इस चैप्टर को करते हैं और ये जहाँ तक है चैप्टर हमारा कंप्लीट भी हो जाएगा। देखिए आप ध्यान से समझिएगा। देखिए पहले जो हमने देखा था उसमें देखा था मिसेस मलिक प्लानिंग कर रही थी, दस बाई आठ का कमरा बनाना, मकान में जो है कमरा बनेगा, स्टोर बनाएंगे उसको, फिर दादी माँ उसकी सासू माँ उसमें रहेगी और उसके बाद जब वो ख़त्म जब चली जाएगी तो उसके बाद उसको स्टोर बना दें। मिस्टर मलिक भी उनकी इस बात को सहमति दे दिए थे, आर्किटेक्चर था साथ में। फिर उनका ट्रांसफ़र जो है, जो उन्होंने घर बनाया तो घर को जो है गवर्नमेंट ने क्या कर लिया था, अपने अधीन कर लिया था उसको। उसके बाद उन्होंने समझा है कि हमें किराया मिलेगा तो मिस्टर मिसेस मलिक सहमति जता दी थी। फिर उनको सारी बातें याद आ रही थी, वो सब कुछ अब भुला देना था। तो जो सब कुछ अब भुला देना था तो उसके आगे अब, अब क्या होता है देखिए बच्चों, यहाँ पर everything to had been forgotten. तो देखिए बच्चों नेक्स्ट आगे देखते हैं। Then they were transferred from Delhi. अब देखो क्या हो गया था, मिस्टर मलिक जो थे अब उनका ट्रांसफ़र दिल्ली से हो गया था, मतलब दूसरी जगह चले गए फिर वो। अब Mrs Malik was happy, Mrs Malik बहुत खुश हुई। ये बात देखो बच्चों कैसी है, उनका ट्रांसफ़र और मिसेज मलिक खुश थी। क्यों खुश थी कि she would no more see her house, कि जब वो, वो भी दिल्ली चली जाएगी तो उसने जो घर बनवाया था, एंटायरिंग जो एफर्ट किया था अपने घर को बनाने में, उस घर को वो दोबारा नहीं देखेगी। Regret not being able to live in it, regret यानी पछताए, पछताएगी नहीं, not being able to live in मतलब उसमें बिना रहे, क्योंकि अब रहे रहती तो सोचती सामने घर रहता तो उसको पछतावा होता, तो not being able to live in it, उसमें रहे बिना, अब वो उस घर में रहेगी नहीं, और रहेगी नहीं तो पछताएगी नहीं, ठीक है। And then thinking of the substantial rent, अब केवल क्या करेगी, जो वहाँ से सब्सटेंशियल पर्याप्त किराया जो उनको मिलता है, सिर्फ उस किराए की राशि के बारे में, उस किराए के बारे में जो है वो सोचती रहेगी और फील कंसोल्ड, कंसोल्ड यानी सांत्वना, और अपने आप को सेटिस्फाई करेगी, संतुष्ट महसूस करेगी। Transfer from one place to another, एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरण होना। They had to wait for many more years for another term of posting in Delhi, उन्हें कई सालों तक इंतजार करना पड़ा। क्या? फॉर वेट, इंतजार करना, फॉर मो मैनी मोर ईयर्स, कई सालों तक, for another term of posting, दूसरी जगह पर कि अब उनका ट्रांसफ़र हो जाएगा दिल्ली में वापस से, उसका इंतज़ार करना पड़ा। इन द मीन वाइल, इसी बीच Mrs Malik mother in law passed away. क्या हुआ बच्चों, देखो यहाँ पर जो मिसेज मलिक सोचती थी उनका सपना सपना रह गया, घर में रहने का सपना सपना रहा अभी तक, तो आगे देखेंगे। और अपनी सासू माँ के लिए जो उसने दस बाई आठ का कमरा बनवाया था, जो स्टोर रूम बनानी थी, वो सासू माँ भी पास अवे हो गई, मतलब डाइड हो गई, मर गई वो।
Their daughter had been married, अब उनके जो बच्चे थे वो उसमें उनकी बेटी की भी शादी हो गई थी। In a way they were lucky, इसी बीच वो बड़े भाग्यशाली थे, that their house had been rented to the government, कि उनके घर का जो है गवर्नमेंट के द्वारा किराया आता है। क्यों? क्योंकि यहाँ बता रहे हैं प्राइवेट टेनेंट्स, टेनेंट्स होते हैं बच्चों किराएदार, आर सच ए हेडक, वो वास्तव में एक सिरदर्द की तरह होते हैं। देयर इज़ नो एंड, क्योंकि कभी उनका अंत नहीं होता, उनका मतलब उनकी इच्छाओं का, एंड देयर कंप्लेंट्स, और उनकी शिकायतों का, मतलब उनकी शिकायतों का और उनकी डिमांड्स, उनकी मांग का कभी अंत नहीं होता। इसलिए वो क्या सोच रहे थे कि हमारे, हमारे मकान को तो गवर्नमेंट ने ले रखा है, तो बड़े ही संतुष्ट थे, क्योंकि प्राइवेट किराएदार जो होते हैं, प्राइवेट टेनेंट जो होते हैं, वो सिरदर्द के समान होते हैं, इसलिए वो खुश थे यहाँ पर। आगे देखिए, Only their son remain to be married now, अब केवल उनके बेटे की शादी करना बाकी थी, बस उसी की शादी होनी थी केवल। Mister Mrs Mister Malik thought that they would rather be done, कि वो ये काम भी कर देगा, with it before he retired. अब रिटायर्ड आप जानते हो, रिटायर्ड का मतलब होता है नौकरी से रिटायरमेंट लेना, जिसको हिंदी में क्या कहेंगे बच्चों, सेवानिवृत्ति। ठीक है, क्या कहेंगे, सेवानिवृत्ति, कि सेवानिवृत्ति से पहले अपने बेटे की शादी भी वो कर देंगे। Their son had been married, अब यहाँ उनके बेटे की शादी भी हो गई। Mister Malik had retired from service, अब अपनी सेवा से मिस्टर मलिक जो थे वो भी रिटायर्ड हो गए, सेवानिवृत्त हो गए। But their house had not yet been released by the government, लेकिन अभी तक उनके घर को सरकार ने रिलीज नहीं किया था, मुक्त नहीं किया था। Mister and Mrs Malik lived with their son, अब देखो वो बूढ़े हो गए, बड़े भी हो गए, बच्चे बड़े हो गए, शादी हो गई, तो दोनों मिस्टर मलिक और मिसेज मलिक जो हैं लिव्ड विद their सन, अपने पुत्र के साथ, एंड डॉटर इन लॉ, और अपनी बहू के साथ, इन अ रेंटेड हाउस, किराए के घर में रहने लग गए। आप देखिए यहाँ तो हेडक बता दिया कि प्राइवेट टेनेंट जो है एक हेडक की तरह होते हैं, ऊपर जो हमने पढ़ा। अब बात आ गई कि खुद जो है वो किराएदार हो गए और अपने यहाँ पर जो है मिसेज मलिक जो थी वो खुद सासू माँ बन गई साहब अब यहाँ पर, है ना। तो देखते हैं आगे, अब आनंद की बात आएगी, समझिएगा आप। Mister Malik was still fighting with the government, अब वो क्या कर रहा था, देखो मिस्टर मलिक जो था वो अपने मकान को छुड़ाने के लिए गवर्नमेंट से क्या कर रहा था, संघर्ष कर रहा था, फाइटिंग संघर्ष कर रहा था। ये लड़ना झगड़ना है संघर्ष, ठीक है, वो एक ही बात है वैसे। For the releasing of the house when his end come, तभी क्या हुआ, उनका भी अंत समय आ गया। ठीक है, अंत समय का मतलब ही पास अवे, वो भी अपनी माता जी के पास चले गए। Without being able to live in his house even for a day, एक दिन भी अपने नए घर में रहे बिना, मतलब घर में नहीं रह पाए और वो भी स्वर्गवासी हो गए।
Now within three months the house was derequisited. देखो बच्चों कितनी रिक्विसाइन रिक्विसेंट। अब क्या हुआ, अब विद इन थ्री मंथ्स, तीन महीने, क्या बच्चों तीन महीने क्या हो गया था, उनका घर क्या था जो गवर्नमेंट ने अपने कॉन्फिस्केटेड कर रखा था, उन्होंने क्या कर दिया, डिरेक्विजिशन। डिरेक्विजिशन का मतलब होता है बच्चों अपने अधिकरण से छोड़ देना, मतलब अपने जो मतलब मुक्त कर देना, समझ लिया आप यहाँ पर। तो तीन महीने में गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, उनका घर छोड़ दिया। Mrs Malik's daughter in law, अब देखिए यहाँ पर बहू कौन हो गई, मिसिज मलिक की बहू आ गई। Was keener than Mrs Malik's, Mrs Malik से ज़्यादा इच्छा किन की हो गई मकान में जाने की, उनकी बहू की। To shift to her own own house, अपने घर में जाने की ज़्यादा इच्छा किसकी हो गई अब, मिसिज मलिक की जो बहू थी उनकी इच्छा हो गई। The moment they were restored possession of the house, अब वो पल आ गया था, क्षण आ गया था, दे वर रेस्टोर्ड कि अब उनको क्या करना था, दोबारा से दे दिया गया था, रेस्टोर्ड हो गया, उनके अधीन कर दिया गया था पजेशन, जो अधिकार था ऑफ द हाउस, घर का, अब वो क्षण आ गया था। शी हैड it painted, उन्होंने उस पर रंग पेंट करवाया, एंड पॉलिश, साफ सफाई करवाई, एंड स्टार्टेड शिफ्टिंग, और घर पे रहने की तैयारियां शुरू कर दी। The furniture dealer had been ordered, अब जो फर्नीचर डीलर को जो आदेश दिया गया था पहले बनवाने का, वो फर्नीचर तैयार था उनका। To supply the number of pieces which he did, जो उसने आदेश दिए थे घर बनाते बनाने के लिए, उनको क्या किया, उसको वापस आदेश दे दिया कि भैया जो जो चीज़ों का तुम्हें बताया गया था वो चीज़ अब भिजवा दी जाए, क्योंकि क्या करना था उनको, they had to shift on Monday morning, क्या सोमवार की सुबह उनको घर शिफ्ट करना था, मतलब नए घर में एंट्री देनी थी, श्री गणेश करना था। But as they woke up, किंतु जब वो सुबह उठे, they found that it was raining, क्या हो रही थी उनको, क्या देख क्या लगा उनको कि अब बरसात हो रही थी। The downpour was rather heavy, अब डाउन पोर जो थी बच्चों, डाउन पोर होती है बूंदे, अब बरसात की जो बूंदें थी यानी बरसात जो थी वो बहुत ही ज़्यादा थी, डाउन पर बहुत ही भारी बरसात हो रही थी, मूसलाधार बारिश होने लगी थी, मतलब ये समझ लो आप तो। दे वेटेड एंड वेटेड, उन्होंने काफ़ी इंतजार किया। Then it was time for Mrs Malik son to go to the office, अब क्या हो गया था, मिसेज मलिक के बेटे का ऑफिस जाने का समय हो गया था। It was decided that They would shift in the evening. अब उन्होंने क्या निश्चय किया, भाई मिसेस मलिक का बेटा तो ऑफिस चला गया, बरसात तेज थी लेकिन कार से चला गया वो। अब उन्होंने निश्चय किया कि they would shift in the evening, कि वो शाम को क्या करेंगे, घर शिफ्ट करेंगे। देखिए शाम भी होने वाली है। It continued the rain throughout the day, पूरा दिन भर जो है बारिश होती रही, लगातार बारिश होती रही। It was raining as heavily as ever in the evening also. जिस तरह से शाम को बारिश हो रही थी वैसी ही बारिश चलती ही रही। Monday being an auspicious day, क्योंकि सोमवार क्या था उनके लिए बड़ा ही शुभकारी दिन था, उसी वजह से वो सोमवार को जा रहे थे। Mrs Malik wanted to shift if they could, तो मिसेज मलिक ये भी चाहती थी कि हो सके तो शाम को, रात को जित जो भी समय मिले मंडे के रोज़ जो है मकान में जो है शिफ्ट हो जाए। तो देखिए मंडे को ही शिफ्ट होते हैं साहब। Out of consideration for his mother, the son decided to shift. क्या? Even though it continue to rain heavily. अब बरसात तो तेज़ हो रही थी लेकिन अपनी माँ की इच्छा का ध्यान रखा। Out of consideration for his mother, अपनी माँ की इच्छाओं का ध्यान रखते हुए द सन डिसाइडेड, बेटे ने क्या किया, निश्चय कर लिया। क्या निश्चय किया? To shift the so shift even through even though it continue to rain heavily, कि बरसात चाहे कितनी भी तेज होती रहे, वो निश्चय कर लिया कि वह आज ही क्या होंगे, शिफ्ट होंगे। They sent for a taxi, उन्होंने एक टैक्सी बुलवा ली। In addition to their own car, अपनी कार के अलावा, उसके पास एक कार थी, कार के अलावा टैक्सी बुलवाई। And made a formal move, और क्या हुए वहीं से औपचारिक रूप से वो वहाँ से प्रस्थान कर लिए, फॉर्मल मूव औपचारिक रूप से। The rest of the luggage could be shifted later, उन्होंने क्या सोचा कि बाकी का सामान तो बाद में भी ले जाएंगे, बाद में शिफ्ट कर लेंगे, अभी चलते हैं। तो वो चल दिए साहब। तो क्या होता है, it was raining incessantly continue, लगातार बारिश होती रही। Sitting in the back seat of the car, car में पीछे की सीट पर बैठी हुई Mrs Malik was lost in memories. Mrs Malik कहाँ चली गई, यादों में चली गई, खो गई, मतलब वो सोचने लग गई, बहुत ही गहन चिंतन करने लग गई। तो वो गहन चिंतन क्या करती है वो भी देखते हैं बच्चों। When pain what pains she had taken while the house was under construction, जो जो परेशानियां पीड़ाएं उसको हुई थी, कब, while the house was under construction, जब घर का निर्माण हो रहा था तो उस समय जो जो कष्ट जो जो पीड़ाएं उन्होंने उठाई थी उनके बारे में सोचने लग गई। The days, उन दिनों, she the days when she missed her meal, उस समय क्या होता था, वह अपना खाना भी नहीं खा पाती थी। मतलब यादों में ऐसे खोई, उसको याद आया क्या कि जब घर बना था उस समय वह पूरा दिन घर के निर्माण में लगी रहती थी, खाना भी नहीं खाई खा पाती थी। The days, उन दिनों, she stood in the Scorching heat of the sun, तेज धूप पड़ रही थी, तेज चुभने वाली धूप के अंदर वह जो थी झुलसती हुई कह सकते हैं, स्कॉर्चिंग तेज धूप, झुलसती हुई धूप में, यानी सूरज की तेज धूप में भी supervising the work in progress, जो घर का काम कंटिन्यू चल रहा था उसकी देखरेख करती थी, ध्यान रखती थी। The days, उन दिनों she was drenched in the rain, वह क्या होती, बारिश में पूरी तरह से भीग जाया करती थी। याद कर रही है वो उस समय की जब घर का निर्माण होता था, हो रहा था उस time. The architect had prepared a sketch of the house in colour. अब देखो बहुत अच्छी बात आएगी बच्चों, यहाँ से आप लाइन पे ध्यान भी देना। जो गृह शिल्पी था उसने पहले से क्या किया था, स्केच बनाया था, एक चित्र बनाया था of the house in the colour, in colour. जो घर का निर्माण जब उस, उस समय जब गृह शिल्पी ने जब वो नक्शा बनाया था उस समय क्या किया था, उसने एक रंगीन एक चित्र बनाया था गृह शिल्पी ने। The way it would look when completed. अब देखो the way, ये इसी तरह से था, it would look when completed, जब ये घर बन जाएगा, निर्माण पूरा हो चुका होगा, तब वो वैसा ही नजर आएगा जैसा उसने बनाया। वो क्या था देखो, it had a figure of the lady, उसने क्या किया था, गृह शिल्पी ने एक आकृति बनाई थी, चित्र बनाया था एक, एक औरत का, ऑफ the house, घर की, घर में, स्टैंडिंग ऑन द वारामदा, जो वरामदे में खड़ी हुई एक औरत का चित्र बनाया था। और इसका क्वेश्चन भी आएगा बच्चों, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है ये लाइन भी। With her back toward the marble pillar, देखो मार्बल का एक खंबा था, पिलर था, उस पर बैक यानी कि अपने कम, पीठ लगाए हुए वह उस बरामदे में उस पिलर के सहारे जो खड़ी थी, ऐसी औरत का चित्र क्या हुआ था उसने बनाया, मतलब सहारा लिए हुए वो खड़ी थी, जो भी कैसे लगती, एलिजेंट एंड ग्रेसफुल, बड़ी ही सुंदर, एलिजेंट शानदार, सुंदर, ग्रेसफुल और बड़ी ही शालीनता, दयावान, मतलब बहुत अच्छे तरीके से, सभ्य तरीके से वो खड़ी थी। एन इमेज ऑफ कंटेनमेंट, ये इमेज जो ऐसी थी जो बनी थी बिल्कुल संतुष्टि भरी, मतलब बहुत रेस्ट इन पीस जैसे बोलते हैं ना, मतलब मरना नहीं है हालांकि, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल शांत भाव में। क्लैड, अब देखो अभी आगे चलते रहना, क्या पहना था उसने, clad in a maroon sari. यही तो बात है बच्चों, यहाँ पर मैरून साड़ी, यहीं से कहानी घूम रही है। अब जो मैरून कलर की साड़ी पहने हुए थी, और मिसिज मलिक जो थी उसको मैरून कलर पसंद नहीं था। मिसिज मलिक की बहुत ही उस समय मैरून रंग पहनी हुई थी, जो हम चैप्टर में आगे देखते हैं बच्चों। तो यहाँ तक आपको समझ में आया कि उसने क्या किया था, गृह शिल्पी ने उस नक्शे में एक स्केच बनाया था जिसमें मार्बल पिलर के सहारे खड़ी एक औरत पीठ के बल खड़ी थी, मतलब पीठ के पीठ सटाए खड़ी थी और मैरून कलर की साड़ी पहनी हुई थी और बड़ी ही शानदार, बड़ी संतुष्टि भरी और बड़ी शालीनता से वो नजर आ रही थी। Mrs Malik felt, Mrs Malik क्या करने लग गई, अब थोड़ा सा फेल्ट कर रही, यानी कि सोचने लग गई। क्या सोच रही है, The architect had painted her, कि आर्किटेक्ट ने उसी का चित्र बनाया था शायद, उसको ऐसा लगा कि आर्किटेक्ट ने जो है वो उसी का चित्र बनाया था। But she never wore maroon colour sari, देखो कितनी अच्छी बात है यहाँ पे, किंतु उसने मैरून रंग की साड़ी तो कभी पहनी नहीं, अपनी लाइफ में नहीं पहनी। The figure in the sketch, जो उस स्केच में जो चित्र बनाया था, रेखा चित्र था, उसमें बनाई थी आकृति, उसमें however was as tall as Mrs Malik, हालांकि उसकी लंबाई मिसेज मलिक की तरह ही थी। रिक्लाइनिंग अगेंस्ट द पिलर, और जिस तरह से रिक्लाइनिंग करी थी मतलब सहारा लिए हुए जो वो खड़ी थी, झुके हुए खड़ी थी सहारा लेकर के, she stood the way Mrs Malik used to stand, ऐसे मिसेज मलिक भी खड़ी हुआ करती थी। Mrs Malik saw the figure in the sketch, अब मिसेज मलिक ने वो आकृति, उस जो आकृति थी उस स्केच में देखा, उस रेखा चित्र में उसमें देखा, जो नक्शा बनाया था उस नक्शे के चित्र में जो है उसमें सोच करके देखने लगी, क्या देख रही है वो चित्र के अंदर, कहाँ गए बच्चों, ये रही। Would go and stand before the dressing table many a time, मतलब क्या है, उस तरह से जिस तरह से आकृति में खड़ी थी उस तरह से अपनी ड्रेसिंग टेबल थी उसके सहारे वो खड़ी हुआ करती थी, कई बार ऐसा प्रयोग करती थी, हाँ भाई मेरे घर में मैं ही खड़ी हूँ। She thought that she must show that sketch to her daughter in law some time. अब देखिए यहाँ से एक बात और आ रही है, उसने क्या सोचा, शी थॉट that, उसने सोचा कि शी मस्ट शो, क्या होना चाहिए कि उसको ये भी देखना चाहिए, that sketch to her daughter in law sometimes, कि उसकी डॉटर इन लॉ जो थी, जो बहू जो थी, वह भी जो है उसको वो चित्र जो है उसको दिखाना चाहिए, कि बहू जो थी उसको वो दिखाना चाहिए कि हाँ इस तरह से जो है वो खड़ी होती है मैरून कलर साड़ी पहने हुए। लेकिन अब बहू को दिखाना गड़बड़ कर दी उसने साहब, क्या गड़बड़ कर दी बच्चों देखिए यहाँ से है। Her daughter in law was sitting on the front seat with her husband. अब बहू क्या कर रही थी बच्चों, डॉटर इन लॉ जो थी वो अपने पति के साथ आगे वाली सीट पे बैठी हुई थी और क्या कर रही थी वहाँ बैठी बैठी, वो आप समझिए। Moving the rear view glass of the car toward her. अब देखिए आगे की सीट पर जो है शीशा लगा हुआ था, जो कार में पीछे देखने का जो शीशा होता है ना, रेयर ग्लास होता है कार के साइड में, जो बिल्कुल दो शीशे होते हैं कार के बीच में, तो रेयर ग्लास बोलते हैं। कार टुवर्ड हर, उसको अपनी तरफ कर ली उसने, और स्टार्टेड रीपेंटिंग हर लिप्स, और क्या कर दिया उसने, उसने अपने होठों को रेंगना, सॉरी रंगना शुरू कर दिया, मतलब पोतना शुरू कर दिया, ऑटो लिपस्टिक लगाना शुरू कर दी। Where was the need to paint, अब देखो मिसेस मलिक देख करके थोड़ी सी क्या बोलती है, where was the need to paint the lips, अब होठों को यहाँ पेंट करने की क्या ज़रूरत पड़ रही है। When they were going to their own house, जबकि वो अपने ही घर में जा रहे हैं, भाई नए घर में जा रहे हैं, घर में जा रहे हैं, फिर भी वो लिपस्टिक लगा रही है, ऐसा क्या कोई शादी ब्याह में थोड़ी जा रहे हैं।
At the most they would eat, अब जाके उनको सिर्फ खाना खाना है, and then go to sleep, और सो जाना है, और क्या करना है फिर, कहाँ जरूरत पड़ रही है उसको। Strange are the ways of modern girls, बोले आज की जो लड़कियाँ हैं, आज की जो बड़ी ही अजीब होती हैं, ऐसी बात वो कह रही है, मतलब अजीब तरह के कार्य करती है, अजीब प्रकार की ही होती है। And how the girls talk, और जिस तरह से वे बातें करती है, शी वॉज जैबरिंग इंसेसेंटली, बिल्कुल किस तरह से जैबरिंग इंसेसेंटली, उसको तो ऐसे लगता है जब बकवास कर रही हो, लगातार जैबर करना, मुंह हिलाते रहना, मतलब बकवास कर रही हो। Why must she talk with her own husband in English, क्योंकि क्या होता है मिसेज मलिक को अंग्रेजी नहीं आती थी, तो क्या सोचिए कि वो अपने पति से अंग्रेजी में क्यों बातें करती है, ऐसा वो कह रही है मिसेज मलिक, है ना बच्चों। यहाँ पर कॉमेडी टाइप का पार्ट है ये। Mrs Malik had not picked up English, क्योंकि मिसेज मलिक को अंग्रेजी ही तो एक नहीं आती थी, क्योंकि अंग्रेजी में क्या थी वो कमज़ोर थी, है ना, अंग्रेजी नहीं सीख पाई थी वो। She had failed in this only, वह केवल इसी काम में असफल रही। She had accomplished everything else in life, she had accomplished, सब कुछ प्राप्त कर लिया था अपने पूरे अपने जीवन में। She learnt ballroom dancing, जबकि उसने क्या सीख लिया था, जो ये होता है ball room, ball room, ball room dancing होता है ना, नाच भी सीख लिया था, ठीक है ना। आगे चले बच्चों, आपको समझ में इतना बताया मैंने। यहाँ पर वो घर में जो है मंडे की जो है शाम को शिफ्ट कर रहे हैं, उनकी इच्छा थी कि मंडे उनके लिए ऑस्पेशियस था, तो, अ, मिसेस मलिक का जो लड़का था उसने गाड़ी मंगवा ली अलग टैक्सी, और कह दिया बाकी सामान बाद में ले चलेंगे। और उसके बाद दोनों रवाना हो गए। बरसात लगातार आ रही थी, समय जो था वो सोच रहे थे कि मंडे के रोज़ हम शिफ्ट कर ले तो अच्छा रहेगा, ठीक है। तो वो रवाना हो लिए। अब कार में जो है मिसेज मलिक सोचने लग गई पहले के बारे में कि मैंने ऐसे ऐसे घर बनाया था, ऐसे ऐसे कार्य किए थे, तो उनके बारे में सोच रही। फिर उसने सोचा आर्किटेक्चर के द्वारा बनाए हुए जो इमेज थी उसके बारे में सोचने लगे, मेरून कलर साड़ी पहनी हुई, पिलर के सहारे लगी हुई, तो वो सोचती है मेरी तो नहीं हो सकती, लेकिन हो सकती है उसने बनाई हो। तो बच्चों देखिए आगे क्या होता है। अब वो घर की ओर रवाना हुए हैं, तो चल रहे हैं, रास्ते में बातें चल रही है, तो देखते हैं। Suddenly it occurred to Mrs Malik, अचानक मिसेज मलिक जो थी उनको देखो क्या होता है उनके दिमाग में, ऑक्यूर, ऑक्यूर ना अचानक कोई चीज़, अचानक बात आ जाना, ऑकर, ऑकर बोलते हैं इसको। क्या कि maybe the figure painted by the architect was that of her daughter in law, कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि उस आर्किटेक्ट ने जो चित्र बनाया था वो मेरी बहू का तो नहीं बना दिया, कि भाई इस मेरून कलर की साड़ी वही पहनती है, अब वो भी ऐसी जाके खड़ी हो जाती है। How could that be, किंतु ऐसा कैसे हो सकता है। She was now ever on the scene when the plan of the house was prepared. भाई उस समय जब घर का नक्शा बनाया जा रहा था उस समय तो बहुत ही नहीं, बच्चे छोटे छोटे थे, तो ऐसा कैसे हो सकता है। But then She was wearing a maroon coloured sari, किंतु उस समय जो वो गाड़ी में बैठी थी ना उनके साथ, अपने फैमिली के साथ में, तो मैरून रंग की साड़ी पहने हुई थी इस टाइम पर। That the figure in the sketch had, जो उस आकृति में, जो चित्र में जो है पहनी हुई थी, वैसे ही जो है गृह शिल्पी ने जो चित्र बनाया था उसी तरह से जो है उसने भी वो साड़ी पहनी हुई थी। मतलब उस जो प्रारूप बनाता इमेज थी उस चित्र के अंदर, उस आकृति में जो पहनी थी वैसे पहनी। Yes it was maroon colour, यही मैरून रंग था। Mrs Malik never liked maroon colour, Mrs Malik ने कभी मैरून रंग पसंद ही नहीं किया। It was too loud of her taste, क्योंकि उनको पसंद नहीं आता था। लाउड ऑफ हर टेस्ट था, मतलब उनको ये रंग बड़ा ही भड़कीला सा लगता था। It was girls like her daughter in law, केवल उनकी बहू की जैसी लड़कियां ही, who were fond of maroon colour, जो मैरून रंग की शौकीन हो सकती थी। ऐसा वो मिसेज मलिक बोल रही है। समझ में आया यहाँ तक? तो मैरून रंग की बात करिए, कहीं उसने अपनी बहू के बारे में तो नहीं बना दिया, तो ऐसा वो सोच रही है। तो देखिए आगे देखते हैं। She can wear maroon surely, कि वो भी मैरून पहन सकती है। कौन? खुद Mrs Malik. Said Mrs Malik to herself, अपने आप से कहने लग गई वो। I wish she could also work as hard at, लेकिन मेरी ये इच्छा है क्या, work as hard as I did, जितना कार्य मैंने किया उतना मेरी बहू भी तो करे। भाई मैरून रंग तो पहन ली, चलो ठीक है, आर्किटेक्चर ने बना दिया था उसमें, लेकिन मैंने इतनी मेहनत की, इतनी मेहनत कहाँ कर सकती है ये। I had every brick of the house laid before my eyes, मैंने अपनी आंखों के सामने, नज़रों के सामने देखा है हर एक ब्रिक को, ब्रिक यानी ईंट, घर का निर्माण तो ईंट पत्थर जो लगे थे उनको मेरी आंखों के सामने लगते हुए देखा है। इन सन एंड रेन, धूप में बारिश में। I stood on the site supervising the construction, मैं वहाँ खड़ी रहती थी निर्माण कार्य को देखते हुए। From early in the morning, सुबह जल्द से लेकर के till late night in the night, देर रात्रि तक। Many a time I help the mason, मैंने कई बार उस मिस्त्री की सहायता भी की थी। विद मोर्टर, बच्चों मोर्टर होता है मसाला, ये कोई खाने का मसाला नहीं है, सीमेंट बजरी का मसाला। एंड ब्रिक्स, और ईंटें पकड़ाने में सहायता की थी। Many times I hauled the rubber pipe, और कई बार हाउल्ड नहीं घसीटना, रबर पाइप नल, नल हो जाए तो पानी का छिड़काव करते हैं ना, हाँ वो। And spread water on the plastered wall, जो दीवार प्लास्टर्ड की हो जाती है, सीमेंट दीवार चुनने के बाद जो प्लास्टर्ड होता है उसमें उस प्लास्टर वॉल को स्प्रेड यानी कि छिड़काव करना, तो कई बार मैंने छिड़काव भी किया, तो मेरी बहू जो है वो ऐसा नहीं कर सकती। तो बार बार जो है वो बातें कह रही है कि मेरी बहू भी जो है मेरी जैसे मेहनत करे, तब जाके वो यकीन आए कि वास्तव में वो भी मैरून रंग पहन सकती है। अब क्या होता है, इसी बीच वो घर में पहुंच जाते हैं। They reach then reached sorry then they reach the house, इसी बीच वो घर पहुंचे। His son drove the car straight to the porch, वो सीधा उनका बेटा जो था पोर्च में गाड़ी को ले गया, जहाँ गाड़ी खड़ी करते हैं। And her daughter in law jumped out of it, और उनकी बहू जो उछल कर बाहर निकली, मतलब उतरी। And there she stood Reclining against the marble pillar on the baramda और देखो क्या हुआ, सीधी ही स्टूल चली गई और खड़ी हो गई reclining against the marble pillar उसी मार्बल के खंबे के सहारे जो बारामदे में था, जो आर्किटेक्ट ने बनाया था। Exactly the way the architect had painted in the figure in the sketch उसी तरह जाए खड़ी हो गई भैया, वो अपनी सास को चिढ़ा रही होगी शायद, है ना? तो वहाँ जाके खड़ी हो गई सहारा लिए। Mrs Malik felt wrench in her heart अब क्या मिसेज मलिक को तो लगेगा भैया रेंच हुई, थोड़ी उदासी महसूस करने लगी। Maybe the architect had mocked her at her हो सकता है कि आर्किटेक्ट ने उसका मॉक किया हो मतलब मजाक उड़ाया हो, तो वो संतुष्टि कर रही है वो अपने आप में। लेकिन भैया इसमें कहानी में एक बात और बताता हूँ कि जो कहते हैं ना, जो जिसके लिए गड्ढा खोदता है वो उसी को मिलता है, उसी वो गड्ढे में गिरता है। तो देखो मिसेज मलिक ने अपनी सास के लिए कमरा बनाया था, वो कमरा उसी को मिलेगा बच्चों। आगे देखते जाइए, कहानी बहुत अच्छी है, ठीक है ना। देखिए, स्टैंडिंग ऑन द बारामदा, बारामदे में खड़ी हुई, close to the pillar, pillar के सहारे, ठीक है ना, trying to cover her elaborate hair do with the maroon coloured sari. अब वो देखो क्या कर रही है, मिसिज मलिक की जो बहू है वहाँ पर आ गई और अपने हेयर डो, जो मतलब उसने कोई बाल जो कहते हैं ना नकली बाल, चोटी या आर्टिफिशियल बाल जिसको हम कह सकते हैं, hair do with maroon coloured sari, जो मेरून रंग की जो साड़ी पहनी थी, गहरी लाल रंग की साड़ी, उसमें क्या कर रही, क्या कर रही थी, उसमें अपने बालों को ढकने की कोशिश कर रही थी, प्रयास कर रही थी। Her daughter in law was giving instruction, अब उनकी बहू जो थी वो कह रही थी टू the servant, नौकरों को, अबाउट द लगेज, जो लगेज जो था उसके बारे में, in the taxi follow the car, कि कार में जा करके लगेज लेके आ जाए। The luggage had been removed from the taxi, taxi से सामान उतार लिया गया। The taxi driver drove away after, taxi का ड्राइवर वहाँ से चला गया। कब? हैविंग बीन पेड, उसको जब भुगतान हो गया चला गया। Mrs Malik was still sitting on the back seat of their car. अभी देखो मिसिज मलिक तो खोई हुई थी भाई यादों में, तो अभी तक अपनी कार में ही बैठी हुई थी, वो तो बाहर ही नहीं उतरी। She had a strange sinking sanitation sensation. अब क्या हो रहा है बच्चों यहाँ पर, जब वो चली गई कार तो उनको अजीब सी, कहते हैं ना स्ट्रेंज, अजीब सी सिंकिंग होती बेहोशी रूप में, मतलब अजीब से जैसे होता है ना गहरी सी नींद आ जाना, अजीब सा उनको महसूस होना, मतलब बेहोशी की जो है सेंसेशन, मतलब अनुभूति होने लग गई, मतलब बेहोशी महसूस करने लग गई। Then her daughter in law entered the house, her son and daughter in law entered the house. अब बेटे बहू दोनों घर में प्रवेश करके भैया मैया को तो याद ही नहीं रखा उन्होंने। They put on the light one by one, एक एक करके उन्होंने घर की रोज लाइट जला दी। Every room was light up, हर कमरे में रोशनी हो गई। Mrs Malik looked on wide eyed, और मिसेज मलिक अपनी आंखें चौड़ी करके देखो भैया, उसको तो बड़ा ही आश्चर्य लगा कि बहुत अच्छे घर में आ गए। Still sitting in the back, sorry, Mrs Malik जो थी वो आंखें बड़ी करके देखने लग गई। Still sitting in the back seat of her car, वही कार से रोशनी नजर आ रही, वो देख तो रही है लेकिन वो सोच रही है कि मैं तो अंदर बैठी हूँ, मेरे बेटे बहू को याद ही नहीं है कि मैं भी हूँ भाई, याद ही नहीं उनको।
In the excitement nobody seemed, देखो इसी उत्तेजना में किसी को प्रतीत ही नहीं हुआ, अच्छा लगा ही नहीं क्या, to have remember to open the door, कि दरवाज़ा भी खोलना था फॉर हर, उसके लिए। भैया जब भी वो कहीं जाते तो उनका बेटा दरवाज़ा खोलता, मिसेज मलिक बाहर निकलती थी, तो याद नहीं रहा। The way it was done, जिस तरह से पहले किया जाता था। सही है ना, समझ में आ रहा है बच्चों आपको? ठीक है, देखते जाइए। Suddenly her son thought of her mother, his mother. अब अचानक बेटे को माँ की याद आई भाई, माँ के बारे में सोचा वो कि माँ तो कहाँ है, बाहर है। He ran to the porch, वह पोर्च में दौड़ता हुआ गया and open the door of the car, और जा करके कार का दरवाज़ा खोला। अब देखो क्या कहती है उसकी mother, I drive in the evening always makes me go to sleep. The mother spoke in a whisper. उसकी माँ धीरे से बोली, क्या ड्राइव इन, शाम के समय ड्राइविंग करते हैं मतलब गाड़ी में चलना। उसकी मम्मी माँ जो है वो ये बात बोल रही है, क्या बात बोल रही है कि गाड़ी में जब मैं चलती हूँ शाम के समय तो मुझे क्या होती है, नींद आने लग जाती है। तो माँ ने धीरे से बोला, मतलब बेटे को कुछ नहीं बोली, भाई तेरे को याद नहीं रहा, तू चला गया अंदर, ऐसे कोई मतलब है, ऐसा कुछ नहीं बोली। Her daughter in law had also come out, उसकी बहू भी बाहर आ गई। अब देखो आते ही क्या करती है वो, चिढ़ाती है अपनी सास को। कैसे? एवरी वन वॉज लाफिंग, हर कोई हंस रहा था। Mrs Malik's daughter in law was sitting against marble pillar, जाके सीधे उस खंबे के पास भैया खड़ी हो गई, वो तो जैसे उस नक्शे में दर्शाया था, ऑन the बारामदा अगेन, बारामदे में वापस से। She was trying to cover her hair do with her maroon colour sari, और वही बात बार बार में एक ही बात आएगी इसके अंदर। वहाँ जाकर ये क्या करने लगी, लाल रंग की साड़ी से जो है अपने बालों को ढकना, मतलब अपने सिर पे रखना, बार बार जो है हेयर डो करना, यानी कि साड़ी को बार बार सिर पे रखने लग गई और ढकने का प्रयास करने लग गई। I am not going to eat, I have no appetite, appetite भूख लगना, मैं खाना नहीं खा रही हूँ, मुझे भूख नहीं है। Said Mrs Malik, Mrs Malik बोली, I would like to sleep, मैं अब सोना चाहूँगी, मुझे नींद आ रही है भाई, सोना है। The servants had laid dinner on the table, अब उनके घर में नौकर भी थे भाई अब तो, तो उसने पहले ही खाना लगा दिया था। तो देखो क्या कहती है उनकी बहू, then you better retire to your room, तो आप कीजिए रिटायर चले जाइए, अपने कमरे में चले जाइए, अच्छा है कि आप अपने कमरे में चले जाइए। Said the daughter in law. अब देखिए बच्चों यहाँ पर एक बात है, बहू बोली पॉइंटिंग टू रूम, इशारा करते हुए किसकी ओर, कमरे की ओर। कौन सा कमरा बच्चों, ten into eight, very good, दस बाई आठ के कमरे की ओर इशारा करते हुए बोली।
Her son conducted conducted Mrs Malik to it. अब उसका बेटा जो था मिसेज मलिक कंडक्टेड यानी ले जाना, मतलब उसका बेटा जो है कहता है कि भैया माँ मैं लेके चलता हूँ भैया कमरे में छोड़ने के लिए, वो चल दिया। भाई बहू ने कह दिया ठीक है आप अपने कमरे में चल जाइए, तो अब बेटा जो है हाथ पकड़ के उनको ले गया। Holding her hand she was feeling fairly drowsy, क्योंकि उनको बहुत ही गहरी नींद आ रही थी मिसेज मलिक को। Mrs Malik shook her head again, उन्होंने फिर अपनी गर्दन हिलाई। But what was wrong with it, क्या वो सोच रही थी तो इसमें गलती क्या था। Her husband had already gone, उनका पति पहले ही जा चुका था। She would follow him, वह भी चली जाएगी। One day she must do it, एक दिन उसको ऐसा होना ही था, ऐसा करना ही करना था। I thought it could be my mother in law's room, देखो क्या कह रही, मैंने तो सोचा था ये मेरी सासू माँ का कमरा होगा। And after her it might be a converted into store, इसे क्या कर दूंगी, स्टोर में बदल दूंगी। These word re-echoed in Mrs Malik's ear, Mrs Malik के कानों में बार बार ये बातें जो है कानों में गूंजने लग गई, क्योंकि खुद बोली थी ये बात और खुद को ही वो कमरा मिला है। ठीक है बच्चों। एंड then she heard, और फिर उसने सुनी हर डॉटर इन लॉज कमेंट, अपने बहू की कमेंट, टिप्पणी सुनी। देखो बहू ऐसी नहीं थी, क्या कह रही है, the house is otherwise very well plan, हालांकि घर जो है बहुत अच्छे से योजनाबद्ध तरीके से बनाया गया। It lacks only store room, यहाँ केवल एक स्टोर रूम की कमी है। It would like to have a big enough store, देखो जैसी सास वैसी बहू, कि उसकी इच्छा है कि स्टोर रूम बड़ा ही होना चाहिए। Mrs Malik heard it, Mrs Malik ये बात सुनी, and she felt as if she was sinking, और जैसे ही वह सोचने लगी ऐसा, she was sinking deep, जैसे वो गहराई में, एंड डीप गहराई में, इनटू ए बॉटमलेस वॉल, कहते हैं ना बिना पे वेल, बॉटमलेस वेल में, मतलब बिना पेंदे के कुएं में जैसे वो डूबती जा रही थी, डूबती जा रही थी। तो ये बच्चों हमारा चैप्टर के एस दुग्गल का लिखा हुआ है, कंप्लीट हो गया है। दो पार्ट बने हैं बच्चों, जिसने ये पार्ट देख लिया वो पहला पार्ट ज़रूर देखे, बहुत ही आराम से मैंने आपको पढ़ाया है। ये जो स्टोरी जो है हम कभी सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन आंसर जब करेंगे, आपको क्या करना है बच्चों, पीछे के क्वेश्चंस की मैं बात करता हूँ तो आपको ये क्वेश्चन ज़रूर करने हैं। आप इनके जो है देखिए क्वेश्चंस को देख लीजिए, सेवन क्वेश्चंस तक पहले आए हुए थे और आगे का जो क्वेश्चंस है, देख क्वेश्चन है वो देख लीजिए आप, एक बार मैं बताता हूँ। What reason does Mrs Malik have to be happy and consoled on being transferred from Delhi after acquisition of their new house by the government. मतलब क्यों खुश हो गई थी, वही कि गवर्नमेंट प्राइवेट किराएदार तो हेडक होते हैं, गवर्नमेंट ने उनको ले रखा था मकान को। तो ऐसे ही बच्चों क्या है, देखो वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, आप देख लीजिए क्वेश्चन जो है यहाँ तेरह तक हैं जो आपको करने हैं, और आगे जो बड़े क्वेश्चन है बच्चों ये भी आपको जो है ढंग से करने हैं। ये साठ से अस्सी में एग्जाम में जो है आठ नंबर का आता है, ठीक है। तो अब यहाँ कंप्लीट करते हैं वीडियो को। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास नेक्स्ट लेसन के साथ, तब तक के लिए गुड डे गुड बाय।